डियर पेरेंट्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं द Winning Edge डिफेंस। और इस चैनल पर हम देते हैं आपको आरएमसी Sainik School और मिलिट्री स्कूल से जुड़ी बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, रोचक जानकारियां और करते हैं आपसे बातचीत। बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो हमारे चैनल के वीडियोस देख के अपने बच्चे के करियर के बारे में सही डिसीजन लेना का उस प्रोसेस में जुड़ गए हैं और सही डिसीजन लेना सीख गए हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जो डिफेंस के बारे में स्पेशली हमारी जानकारी थोड़ी सी ज़्यादा है, इस करके हम बोल सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, लॉयर बने या मैनेजमेंट में जाए, होटल मैनेजमेंट करे या अपना कोई स्टार्टअप करे, बिजनेस करे, तो फिर आपको दूसरे एक्सपर्ट्स के चैनल देखने की आवश्यकता है। लेकिन बहुत छोटा जब बच्चा होता है, उसका करियर अभी आपने डिसाइड नहीं किया है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी कंपटीशन की तैयारी में आगे जाके भविष्य में लाइफ बहुत बड़ी है, तो कैसे आपका अप्रोच होना चाहिए कि बच्चे का एक सर्वांगीण विकास हो, 360 डिग्री डेवलपमेंट कहते हैं हम, उसके बारे में शायद ज़्यादा जागरूक नहीं है। मेरे को उन मम्मियों से बहुत शिकायत है, पापाओं से भी है, लेकिन वो रोकते नहीं ऐसी मम्मियों को। लेकिन मम्मियाँ ढाई साल का बच्चा हुआ नहीं, बेचारा चलने लगा, का खा गा बोलना सीखा, उसको उन्होंने स्कूल में जमा कर देना है कि भाई हमने अभी बच्चे से खेलने का टाइम दो ढाई साल बीत गया, अभी हमें तंग करने लगा, इसको स्कूल में डालो। टीचर भी बड़े खुश हैं, वो आपसे दस दस पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये साल की महीने की फ़ीस ले रहे हैं। इस प्रकार से दुनिया में चल रहा है, इक्विलिब्रियम बना हुआ है। बट <clears throat> बहुत छोटे बच्चे को बहुत जल्दी, कई लोग हैं उनको ढाई तीन साल का बच्चा ट्वेंटी तक का टेबल भी बता देगा, उसका कोई यूज़ नहीं है क्योंकि उसको बेचारा टेबल अभी यूज़ ही नहीं कर रहा है। और ट्वेंटी का टेबल यूज़ करके वो करेगा भी क्या है, सवाल आपने पूछना है कि एक माइंड को हम क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन देने की जगह हम उसमें डेटा भरते जा रहे हैं, तो आपका हार्ड डिस्क भरता रहेगा बच्चे का और वो एक अलग सा अजीब सी पर्सनैलिटी बन के निकलेगा। तो ये जो वीडियो है इसमें है कि किसी भी कंपटीशन की तैयारी कब से शुरू करें। पेरेंट्स का होता है कि बस बच्चा पैदा हुआ और उसके एक डेढ़ महीने बाद वो उनकी कैरियर की चिंता शुरू होती है कि किड्स ही इनको लेगा कि नहीं, ये लेगा कि नहीं, ये लेगा कि नहीं। लेकिन जो नई शिक्षा जो पॉलिसी है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, उसको देखेंगे तो उसमें लिखा है कि छः साल से कम का बच्चा स्कूल में नहीं जाएगा पहली क्लास में। हम हम भी जब थे स्कूल में तो सिक्स इयर्स में हम जाते थे। आजकल क्लास वन में साढ़े तीन से चार साल के बच्चे भी जा रहे हैं। उसका अगर आप किसी डॉक्टर साहब से और किसी साइकोलॉजिस्ट से बात करेंगे, उसका ब्रेन अभी इतना विकसित नहीं हुआ है कि पहली क्लास में जो उसको डेटा दिया जा रहा है, जो चीज़ें समझाई जा रही हैं, बहुत जल्दी करके कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन बहुत देर करके भी फ़ायदा नहीं है। मेरे पास तीन चार तरीके के लोग आते हैं। एक है जिनके बच्चों ने बारहवीं कर लिया है और अभी उन्होंने सोचना शुरू किया है, तो लेट हो गया क्योंकि कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है। लेकिन फर्स्ट क्लास में बच्चा पढ़ रहा है, सेकंड क्लास में पढ़ रहा है, मैं चाहूंगा कि इस समय पेरेंट्स ने तैयारी करनी है, ना कि बच्चे ने। फर्स्ट से लेकर थर्ड तक जबकि बच्चा आठ नौ साल का हो जाता है तब तक आपने बच्चे को <clears throat> ट्यूशन की इसकी उसकी आदत नहीं डालनी है। वो जो कर रहा है वो ठीक कर रहा है, फेल वो होगा नहीं। और क्लास वन में वो अगर 99 नंबर ले आया सौ में से, तो उसको कोई भी सरकार पद्मश्री नहीं देने वाली है, कोई कोई बड़ी बात नहीं। वो पूरी की पूरी क्लास के 99 नंबर आते हैं, आजकल सारे बच्चों के 99 नंबर ही आते हैं। लेकिन कई पेरेंट्स हैं, वो बच्चे का क्लास अभी नर्सरी में गया है या यूकेजी में गया है, उसके एग्जाम चल रहे हैं, वो अपनी सगी बहन के बेटे की शादी में नहीं जाते कि भाई हमारे बच्चे के एग्जाम चल रहे थे। तो उनसे पूछो तो बेटा अभी नर्सरी है यूकेजी में, इतना ज़्यादा प्रेशर बच्चे पर ना लगाएं। ये बड़े कड़वा वीडियो है, आपसे लगेगा कि, और ये मैं क्यों बना रहा हूँ, मेरा तो Sainik School और मिलिट्री स्कूल आरआईएमसी के जो मेंटरिंग है, कोचिंग है, उसका बिजनेस है। लेकिन ये जानना, क्योंकि मैं भी पेरेंट हूँ, मेरे भी दो बच्चे हैं और डेली कम से कम चार या पांच पेरेंट्स से मेरी बात होती है, ऑफलाइन होती है, मेरे पास ऑफिस में आते हैं, या ऑनलाइन होती है, फ़ोन पे होती है। तो मुझे इन सब चीज़ों के बारे में सुन के थोड़ा आश्चर्य होता है कि या तो हम बहुत जल्दी कर रहे हैं, बहुत लेट कर रहे हैं। और कुछ पेरेंट्स का एटीट्यूड है कि हमने ट्यूशन लगानी है। क्लास वन में बच्चा स्कूल से आया साढ़े बारह एक बजे, खाना खाया, उसको खेलने वेलने दिया, उसको बस्ता पकड़ के किसी लड़के लड़की के पास भेज दिया, घर में बुला लिया, होम ट्यूटर लगा दिया, और वो बच्चा किताबों के साथ घुल रहा है। उसकी किताब में टोटल पच्चीस ही पन्ने हैं, वो पूरा साल में पच्चीस पन्ने कम से कम दो सौ बार रिवाइज कर सकता है, बट हमें नहीं पता हमने उसकी ट्यूशन क्यों लगाई। यही अगर माता पिता आधा घंटा एक घंटा दिन का अपने आप लगाएं, उसके साथ बैठें, उसका जो हैंड राइटिंग है, अक्षर की फॉर्मेशन है, क ख घ लिखना सिखाना है, ए बी सी डी लिखना सिखाना है, वन टू थ्री फोर लिखना सिखाना है, इतना ही होता है उस पर। वो सिंपल वो क म ल लिख रहा है या मेंढा क लिख रहा है, ऐसे करके जो भी शब्द शुब्द लिख रहा है, आप लोग लिखवाएं ना उसको। तो ये जो पहले से लेकर फर्स्ट से लेकर थर्ड तक आपने अपने बच्चे की <clears throat> उसको ज़्यादा से ज़्यादा पिक्चर्स वाली बुक लेके दें, कॉमिक्स पढ़ने की आदत डालें, वो जितना विजुअलाइज कर पाएगा, जितना पिक्चर्स देख लेगा, जितना इस प्रकार की चीज़ों से जुड़ेगा, और फिर उसको प्रैक्टिकल दिखाएं चीज़ें। हवाई अड्डे पे ले जाओ तो जहाज़ उसको दिखा देना कि भाई ये जहाज़ है, गाड़ी दिखा दो, कार दिखा दो। हम प्रैक्टिकल में विश्वास नहीं करते, हम उसको घुमाने नहीं लेके जा रहे हैं, हम वो कहते हैं बस वो इंटरनेट पे यूट्यूब पे ये सब देख लेगा, ये बच्चा बहुत छोटा है इस प्रकार के वो पढ़ने के लिए। इस समय है आपने सोचना है कि मुझे अपने बच्चे को क्या करना है। तो बहुत सारे आजकल एप्टीट्यूड असेसमेंट टेस्ट आते हैं, तो एप्टीट्यूड असेसमेंट का एक टेस्ट करा लीजिए, साइंटिफिक टेस्ट है, पाँच हज़ार से लेकर सात हज़ार रुपये तक खर्च होते हैं इसमें। साइंटिफिक है कुछ और कुछ है फिंगरप्रिंट बेस्ड है, लेकिन कम से कम ये टेस्ट करने से आपको पता लग जाएगा कि मेरे बच्चा किस प्रकार से है, क्योंकि एक थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंसेस है, इसके बारे में पढ़िए, एनसीईआरटी में बारहवीं में पढ़ाते हैं थ्योरी ऑफ मल्टीपल इंटेलिजेंसेस। तो उसके बारे में है कि कुछ बच्चे मैथ्स में अच्छे होंगे, कुछ इंग्लिश में अच्छे होंगे, कुछ मेरे तरह बोलेंगे और बाकी कुछ नहीं आता उनको, ऐसे भी बच्चे। हर बच्चा अच्छा है, केवल इंग्लिश के ज्ञान से और टेबल रटने से आपके बच्चे का गुण पता नहीं लगते हैं। लेकिन हम उसके मार्क्स जो हैं, क्लास के मार्क्स हैं, मेरा बच्चा बहुत अच्छा है, वो बच्चा सीधा बैठ ही नहीं पा रहा है, वो आंख से आंख मिला के बातें नहीं कर पा रहा है, वो बोलने में शर्मा रहा है, वो चलते समय इतना ऑकवर्ड फील कर रहा है, वो किसी से दोस्ती नहीं कर पा रहा है। ये चीज़ें, इन गुणों का विकास होता है स्कूल के अंदर जाके। ट्यूशन वाला टीचर नहीं पढ़ाएगा। लेकिन हमारा पेरेंट्स का क्या है कि हमारा बच्चा बस पढ़ रहा है और बहुत अच्छे नंबर ला रहा है, पहली दूसरी तीसरी चौथी में सौ में से सौ, वो भी ठीक है, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन वो सारा आपका सम टोटल ऑफ उसकी पर्सनैलिटी नहीं है। वो एक हिस्सा है कि बच्चा आपका पढ़ाई में अच्छा है, वो किताबी ज्ञान उसको हो रहा है। लेकिन जो व्यवहारिक ज्ञान है, जो बच्चे की कम्युनिकेशन है, उसकी जो फिजिकल फिटनेस है, उसका जो बाकी आउटलुक है, लोगों से दोस्ती करना, किसी एलियन एनवायरनमेंट में अपने को एडजस्ट करना, जब आप रिश्तेदारों के पास जाते हैं बस वो बच्चे नमस्ते करके बाहर भाग जाते हैं, आपने देखा है। हमारे बच्चे नहीं है, कैपेबल नहीं है, हमने उनको बनाया नहीं है, हमारे बच्चों में कोई गड़बड़ नहीं है, हमें गड़बड़ है। तो ये जब बच्चा बहुत छोटा है तो आपने केवल अपने उसको अपनी छत्र छाया में रखना है, बड़ा सेफ रहेगा, सस्ता पड़ेगा और आपका बच्चा आपसे ही सीखेगा। इसके लिए आपको जो ये मोबाइल फ़ोन मैंने बताया था, इससे आपको दो घंटे का संन्यास लेना पड़ेगा प्रतिदिन। फैमिली हॉलिडे, फैमिली पिकनिक है, दादा दादी के घर में लंच है, डिनर है, चाचा के पास जा रहे हैं, ताऊ जी के पास जा रहे हैं, पिक्चर देखने जा रहे हैं, मॉल में जा रहे हैं, बड़ी सारी चीज़ें जो आप परिवार के तौर पर, तो बच्चे के इन गुणों का विकास आगे चल के बहुत काम आएगा। और बच्चे को बोलना सिखाएं, उसको कविताएं रटाएं, उसको कुछ एक पैराग्राफ बोलने के लिए कहें, कुछ भी कहें, किसी भी टॉपिक पे बोलो, क्या खाया आज आपने। इस प्रकार से बच्चा जब बोलेगा नहीं, अभी आप मेरे पास एनडीए सीडीएस का जो बैच है उसमें बॉयज़ एंड गर्ल्स छः महीने की हमारी मेहनत के बाद भी पांच सेंटेंस अपने विषय में भी बोलने के लिए, छः सेंटेंस बोलने के लिए वो सक्षम नहीं है। वो इतना ऑकवर्ड है, सोशली ऑकवर्ड बोलते हैं इनको। और इसके लिए बच्चे की कोई भी जिम्मेदारी नहीं है, उसके हैं आ, क्या है भाई, सोशली ऑकवर्ड अजीब से। तो इन सब चीज़ों को बाद में फिर बच्चे का इन गुणों का विकास बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो बोल नहीं पाता है, मिल नहीं पाता, दोस्ती नहीं कर पाता, हंसता नहीं है, किसी चीज़ को अप्रिशिएट नहीं कर पाता। और कईयों का है इतना किताबों से कर दिया है कि बच्चों को ऐसे इतने बड़े बड़े चश्मे लगे, बच्चे का मुंह इतना सा है और उसमें चश्मा इतना बड़ा लग गया है, साइज देख लो। और जब Sainik School मिलिट्री स्कूल में आते हैं तो plus minus one point two five ही अलाउड है चश्मा, बच्चा ऑलरेडी माइनस थ्री पे घूम रहा है, तो इसका क्या होगा भाई साहब, तो एनडीए में भी नहीं जा सकता। तो ये जो चश्मा आपने लगा दिया है बच्चे को पढ़ा पढ़ा के बेकार में वो करके और व्यवहारिक ज्ञान ना देके, यहाँ पर भी थोड़ी सी गड़बड़ चल रही है। लेकिन हमारा इस वीडियो का उद्देश्य है कि बताएं कि मुझे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कब से करानी है। कई बड़ी बड़ी कंपनियां हैं <clears throat> वो छठी क्लास से, पांचवी क्लास से नीट की तैयारी करा रही हैं, वो तो बहुत ही जल्दी है जी। नीट और जेई कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, लेकिन ये कोई इतने भी बड़े धुरंधर एग्जाम नहीं है।
दो साल की तैयारी हर एक एग्जाम की लगती है, वो दो साल की तैयारी कब करनी है वो मैं बताऊंगा। लेकिन क्लास छठी से आप एक लाख रुपए का उनका पैकेज लेके हर साल का घूम रहे हैं, it doesn't make any sense. यही सब चीज़ें उनको स्कूल में अच्छे से पढ़ाई जा रही हैं और यूट्यूब पर इतने सारे अच्छे अच्छे चैनल्स हैं। आप अगर एक चैनल को फॉलो करते हैं आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने तक के फॉर्मूले यूट्यूब पर फ्री डाले हुए लोगों ने। But you will have to, आपने थोड़ा सा कंफर्ट जोन से बाहर आके ये तैयारी करनी पड़ेगी, अपने बच्चे के लिए डेटा इकट्ठा करना पड़ेगा। और सबसे अच्छा टीचर जो है उसके पेरेंट्स हैं, तो पेरेंट्स बताएं कि बच्चे ने क्या करना है। और जब चौथी में बच्चा आ जाता है, अर्लीस्ट जो एग्जाम है वो दे रहा है Sainik School का, क्लास जब फिफ्थ में है और सिक्स के लिए दे रहा है Sainik School प्लस आरएमएस राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल। इसकी तैयारी आइडियल है चौथी से शुरू कराई जाए। और चौथी में आपने घर में बिठा के पढ़ाना है, मेरे पास कोई दो साल का प्रोग्राम नहीं है। बच्चा पांचवीं में आएगा तब हम लेते हैं कि भाई आ जाओ अभी हमारा ऑनलाइन कोर्स कर लो, वो भी काफ़ी है। अगर आप फोर्थ में उसको एक बार रिवीजन करा के देते हैं सिलेबस का, तो वो हो ही नहीं सकता कि ढाई सौ से कम नंबर ले आए तीन सौ में से। इससे पहले आपने बच्चे के ऊपर अटैक नहीं करना है। जो भी आप प्लान बना के बैठे कि मैं बच्चे को सेकंड से ही Sainik School की तैयारी कराऊंगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कॉन्सेप्ट समझ ही नहीं पाएगा। तब तक आपने क्या करना है, एक गाइड बुक लेना है, एक। जब वो बच्चा थर्ड में आप कर लो ना, मैंने तो आपको बोला है, मेरे सारे वीडियो बनते बच्चों के लिए लेकिन होते पेरेंट्स के नहीं। एक मॉक पेपर का सेट ले लें, एक कोई ऑनलाइन कोर्स ले लें। अभी हमारा भी ऑनलाइन कोर्स आ जाएगा, इसमें सारे वीडियो सारी वर्कशीट सब कुछ है, पहले खुद कर लो, बच्चे को कराने की जरूरत ही नहीं। तो ये जो ऑनलाइन कोर्स आपने एक साल या दो साल के लिए लिया हुआ है, हम उतने पैसे चार्ज कर लेंगे। दो साल में आप बच्चे को खुद पढ़ा सकते हैं, दिन के दो भी चैप्टर पढ़ाएंगे, कॉन्सेप्ट समझाएंगे, वैसे सवाल कराने की कोशिश करेंगे। और सवाल तब कराना है, वो मैंने बताया था, कंटेंट मैपिंग बोलते हैं उसको। आज उनको बॉडमास पढ़ाया गया, तो बॉडमास वाले सवाल जो हैं आपने उस समय कराने हैं जब बच्चे को स्कूल में वो टॉपिक पढ़ाया गया। आज मल्टीप्लिकेशन पढ़ाया गया, आज ए प्लस बी का स्क्वायर बताया गया, तो वैसे वाले जितने सवाल हैं, अगर आपने बच्चे का, मैंने एक पहले वीडियो में बताया, अगर आप बच्चे की किताब खोल के देखेंगे, उसके साथ में Sainik School, मिलिट्री स्कूल किसी का भी रखेंगे, आपको पता लगेगा मुझे इसको कौन सा टॉपिक कब पढ़ाना है। उससे बच्चा बिल्कुल नेचुरली ग्रो कर रहा है। और ये जब आप कर चुके हैं तब आप उसको ऑनलाइन या ऑफलाइन कोर्स के लिए लाएं। ऑनलाइन कोर्स पूरे एक साल का कहीं पर भी किसी भी उससे करेंगे वो फिफ्टी के पचास हज़ार आपको पड़ता है, या ऑफलाइन भी ये पड़ेगा डे स्कॉलर के रूप में अगर आप आ रहे हैं। और अगर आप हॉस्टल वाले करते हैं तो दो लाख रुपए की फिगर दिमाग में रखनी है।
बच्चे का स्कूल शिफ्ट करना है, हॉस्टल में रहेगा, नए एनवायरनमेंट रहेगा, काफ़ी सारे काम है। उससे बचने का क्या तरीका है? दो लाख बचाने का तरीका है कि आप ये एक हज़ार रुपया खर्च कर दें और ये ऑनलाइन कोर्स पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का आएगा, पाँच हज़ार रुपये का आएगा, पाँच से लेकर पंद्रह हज़ार तक का आएगा। ये आ गया आपका सोलह हज़ार में और वर्सेस दो लाख रुपये। ये वीडियो <laughs> देख के आपके पैसे भी बड़े बचेंगे। तो आपने ये देखना है कि हमने किस प्रकार से बच्चे को पढ़ाना है, उसके कंटेंट के हिसाब से चलना है। अगर एंटोनिम सिनोनिम है, वर्ड है, वो क्लास फिफ्थ में किसी उसमें आते हैं, उसको तब पढ़ाइए। वर्ब्स पढ़ा रहे हैं, नाउन पढ़ा रहे हैं, नाउन के टाइप्स पढ़ा रहे हैं। स्कूल में जब वो टॉपिक नाउन का कवर हो रहा है उस समय ही आप कंपटीशन वाले में नाउन्स पढ़ाएंगे और साथ में बच्चे की वोकेबलरी को बिल्ड करें, बच्चे की जो शब्द संपदा है उसको बिल्ड करें, हिंदी की भी इंग्लिश की भी। मैथ्स के फॉर्मूले, टेबल्स, ये सब धीरे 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 करके बच्चा सीखता है। और क्लास फर्स्ट सेकंड थर्ड में मैंने बताया बच्चे को, ये जो बच्चे का ऐसे है फेस, आप उसको पढ़ाई करें कराएंगे उसको बिना बात के कंपटीशन, वो मैंने बताया था ऐसे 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 आंसू बन जाएंगे उसके और चेहरा ऐसे हो जाएगा। बच्चे को ऐसे रहने दो आप। वो पेरेंट जो हैं उनको तैयारी करनी है ताकि हमारा बच्चा शुरू से ही इस हालत में ना पहुंच जाए। तो this is to be kept in mind. अब मैंने बताया Sainik School में एडमिशन होता है क्लास सिक्स में और क्लास नाइन्थ में, आरएमसी में एडमिशन होता है क्लास एट में। तो ये इतने सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं आपको। बच्चा अगर चौथी से पढ़ाई कर रहा है और लगातार हर साल एग्जाम के लिए अपीयर कर रहा है, वो उसको आपने Sainik School नहीं भी भेजना है तब भी आप उसको एग्जाम दिलाएं। उसके दो फायदे क्या है, एक उसको फोकस मिल जाएगा कि मैं पढ़ाई कर सकता हूं, उसके बाद उसमें कॉम्पिटिटिव माइंडसेट डेवलप हो जाएगा जो बहुत ज़रूरी है। ये नेशनल लेवल कंपटीशन है, नहीं तो हमारा बच्चा क्लास में फर्स्ट है, क्लास में सेकंड है, जिसकी भी मम्मी से पूछो मेरा बेटा फर्स्ट है, सारे फर्स्ट होते हैं। नहीं तो आप अगर आपके बच्चे को 99 मार्क्स नहीं दे टीचर ने, स्कूल का फीस देनी बंद कर देंगे। तो ये जब कंपटीशन है, जब वो नेशनल लेवल पे नंबर लेके आ रहा है, आपको पता लग रहा है कि हमारा बच्चा एक राष्ट्रीय स्तर पर अभी मुकाबला करने के लिए तैयार है। तीसरा, भाई साहब को, मैडम को ढाई से तीन घंटे बैठ के एग्ज़ाम देने की आदत पड़ गई है और अपने करिकुलम के अलावा कुछ पढ़ रहे हैं, क्योंकि Sainik School में आप देखेंगे जीके पढ़ रहा है बच्चा, इंटेलिजेंस पढ़ रहा है, रीजनिंग पढ़ रहा है। तो ये सब चीज़ें हैं जो स्कूल के करिकुलम में शामिल क्यों नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन होना चाहिए और कंपटीशन में पूछा जाएगा तो बच्चे को तीन चार फायदे हो रहे हैं। तो जब आप इस प्रकार से तैयारी करते हैं, फोर्थ से लेकर एट तक हर साल ही कोई ना कोई एग्जाम है, देने दो उसको, सब में फेल हो जाने दो। ट्रस्ट मी, जब वो एनडीए, नीट, जेई इन सब के लिए जाता है या लॉ के लिए जाएगा या मैनेजमेंट के लिए जाएगा, आप देखना कि वो कितना आगे निकल जाएगा बाकियों से। ट्रस्ट मी, ये होम्योपैथिक दवाई की तरह लॉन्ग टर्म है, चार साल हमारा बच्चा कंपटीशन देके उसके बाद नौवीं से उसने जिस भी स्ट्रीम को पकड़ना है, मेडिकल करना है मेडिकल, ये वो करना है, तब भी पढ़ने का तरीका वो देगा। पहले आपने अपने आप एक सिलेबस पूरा करना है, अपने आप समझना है। हर एग्जाम में चालीस से लेकर साठ परसेंट तक एक्सटर्नल हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बैलेंस जो है चालीस से लेकर साठ से लेकर चालीस परसेंट है, फिफ्टी फिफ्टी कर लो। इसके लिए कोचिंग की आवश्यकता है, एक्सटर्नल हेल्प की आवश्यकता है, लेकिन इसका फर्क तब पड़ेगा जब ये वाला हिस्सा अपने आप बच्चा करके आया है। अब आपने और क्या करना है जो आप नहीं कर रहे हैं, जब बच्चा है उसकी फिजिकल फिटनेस पर ध्यान देना है, उसके एटीट्यूड पर ध्यान देना है। कई बच्चे हैं चौबीस घंटे रोते रहते हैं, रो रो के पेरेंट्स उनको बर्गर भी खिला देंगे, पिज़्ज़ा भी खिला देंगे, सब कुछ खिलाएंगे। आप मॉल में जाएंगे, नॉर्मल अगर बच्चे का साइज़ ऐसे है तो आपको ऐसे वाले बच्चे मिल जाएंगे कम से कम पचास। अगर आप <laughs> दो सौ लोगों को देंगे, पचास बच्चे इस वाले फॉर्मेट में घूम रहे हैं। पेरेंट्स आर वेरी हैप्पी, वो इतने मोटे हो चुके हैं। मोटापा अगर बीमारी है तो उससे हमारी सहानुभूति है, लेकिन बहुत ज़्यादा ये बीमारी अनुवांशिक नहीं है, बहुत ज़्यादा ये हमारे हरकतों करके बच्चे का हमने वेट पे कंट्रोल ही नहीं किया। चलिए वो खा रहा है, बढ़ता बच्चा है, लेकिन वो हेल्दी फूड भी खिलाया जा सकते हैं। और मैं ये नहीं कह रहा मॉल मत ले जाओ, मॉल वाले मेरे पीछे आ जाएंगे, मेरा चैनल ही ब्लॉक करा देंगे, लेकिन रिस्ट्रिक्टेड लेके जाइए। पंद्रह दिन में एक बार पिज़्ज़ा खा लिया, बर्गर खा लिया, कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर हफ्ते में तीन दिन आप जोमेटो और स्विगी कर रहे हैं तो भाई साहब मामला गड़बड़ है। तो एक फिजिकल फिटनेस पर ध्यान नहीं है, दूसरा हमारा रूटीन नहीं है। टेस्ट है तो पढ़ेगा, नहीं तो हमारा बच्चा सो रहा है, खेल रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। और एक दूसरे टाइप के एक्सट्रीमिस्ट पेरेंट्स भी हैं जिनका बच्चा छः घंटे स्विमिंग, ताइक्वांडो, ये चेस वेस पता नहीं क्या क्या कर रहा है, दो ढाई घंटे वो नेशनल लेवल पे नहीं जाएगा। वो जो विरले पहुंचने वाले तो पहुंच जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा उस पर साइकोलॉजिकल प्रेशर हो जाता है, परफॉर्मेंस प्रेशर बोलते हैं। वो फिर पढ़ाई लिखाई छोड़ के वो छः घंटे उसका स्विमिंग के लिए चला गया, साइकिलिंग के लिए चला गया, फुटबॉल खेलने चला गया, जूडो कराटे सीखने चला गया, छः छः दस दस घंटे कर रहे हैं। Not worth. ये भी गलत है और ये भी गलत है। एक बैलेंस, हमारा टाइम बैलेंस नहीं है। लेट उठते हैं बच्चे, अगर आपका अभी छुट्टियां हैं तो साढ़े आठ से लेकर बारह बजे तक उठने वाले शेर घूम रहे हैं हमारे देश में। <clears throat> क्यों लेट उठ रहा है, क्यों लेट सो रहा है, क्यों ये कर रहा है, ये सब सवाल हैं जो अपने अपने आप से करने हैं। तब ये सब चीज़ें आगे जाके किसी न किसी कंपटीशन में, तो बच्चे का रूटीन, उसका फिजिकल फिटनेस, उसकी बैलेंस डाइट एंड हॉबीज, हॉबीज़ में सिंगिंग है, कोई गेम्स है, कोई चेस खेल रहा है, कोई ये खेल रहा है, कुछ एक्सटर्नल बाहर जाके करने वाले काम दीजिए उसको। आजकल तो मोबाइल फ़ोन से फोटोग्राफी भी सिखा सकते हैं, इतने सारी चीज़ें हैं, लेकिन अपने बच्चा कोई भी उसके इंटरेस्ट को परसू नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और आपने उसके कम्युनिकेशन स्किल पर ध्यान देना है। हमारे बच्चे पढ़ नहीं पाते, हिंदी में अभी बारहवीं में बच्चे पढ़ रहे हैं, हिंदी में का उनको एक पैराग्राफ दे दो पढ़ नहीं पाएंगे, इंग्लिश का पैराग्राफ दे दो, न्यूज़पेपर तो मैं इतने छोटे बच्चों को बोलता नहीं हूँ, लेकिन कम से कम अपने बारे में बातचीत करना, अपने दोस्तों के बारे में, स्कूल के बारे में उनसे पूछिए, आप इंटरव्यू टेक्निक का इस्तेमाल कीजिए। तो ये बच्चा बिल्कुल चुप है और आरआईएमसी में और मिलिट्री स्कूल में इंटरव्यू भी होता है और एनडीए के लिए या किसी भी बाद में एग्जाम के लिए जाएगा, इंटरव्यू या काउंसलिंग तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है आपके सिलेक्शन प्रोसेस का। लेकिन ये जब हम शुरू में इन चीज़ों पर ध्यान देंगे और हैंड राइटिंग, आरआईएमसी का पेपर, मेरी अपनी हैंड राइटिंग खराब है, लेकिन बच्चे की हैंड राइटिंग पर आपने ध्यान देना है। स्पेशली आरआईएमसी में दो पेपर हैं, सब्जेक्टिव पेपर हैं, बाकी बेसिक फार्मूले हैं, टेबल हैं, धीरे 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 करके आपने बच्चे को उसको बिल्ड करना है। और वोकैबलरी मैंने बताया था, आजकल इंटरनेट की भाषा आ गई है, आजकल मोबाइल फ़ोन की भाषा आ गई है, तो हमारे बच्चे नए नए शब्दों को आत्मसात नहीं कर पाते हैं, उनके पास शब्द ही नहीं है। तो वोकैबलरी बिल्ड करने का एक एक वो है, first three thousand words, first one thousand word, kitchen में क्या सामान पड़ा है, बच्चे को बोलने की आदत डालिए। घर में बैठे बैठे बहुत है, जब बच्चा नया नया बोलना सीखता है, ये नोजी है, ये ईयर्स हैं, ये आईज हैं, बस उसके बाद हमारी वोकैबलरी खत्म हो जाती है। बच्चा इनके अलावा शब्द सीख ही नहीं रहा है और हम स्कूल पर छोड़ देते हैं, स्कूल में अपना सिलेबस पूरा कराने हैं, लेकिन इन इंपॉर्टेंट चीज़ों पर हम ध्यान नहीं देते हैं, जिससे हमारा बच्चा, हम वो जब कंपटीशन में जाता है उसके परफॉर्मेंस बेचारे का, क्योंकि कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसको इतनी देर बैठने की आदत नहीं है, क्योंकि उसने किसी फोकस तरीके से तैयारी नहीं की है। They score out of 300 140 से लेकर 180 मार्क्स ले आते हैं, जो उसके स्कोर किसी भी कंपटीशन में जो Sainik School का है कम से कम वो शामिल नहीं। हमने टारगेट करना है 240 से ऊपर का स्कोर, और ये 240 से ऊपर का स्कोर तब आएगा जब हम अपने बच्चे की तैयारी में, पढ़ाने की तैयारी से पहले इन सब चीज़ों का, गाड़ी का व्हील अलाइनमेंट बोलते हैं, व्हील अलाइनमेंट करना बहुत ज़रूरी है। तो this is not being done by the parents and बहुत ज़्यादा वो चिंतित रहते हैं तीसरी चौथी में आके, और वो बच्चे के ऊपर प्रेशर डालना शुरू करते हैं, which becomes counter productive. उसका उल्टा असर शुरू होता है, बच्चा पढ़ाई से और विमुख हो जाएगा। तो ये मैंने कहा था ये वीडियो थोड़ा सा <laughs> कड़वा लगेगा, तो ये मैं बताना चाहता था कि फोर्थ क्लास ऑनवर्ड्स आपने एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से तैयारी कराएंगे, उससे पहले आपने इन सब चीज़ों पर काम करना है। तो हम एक बच्चे को game, sports, outdoor activities, trekking, कहीं माउंटेन्स में घुमाने ले जाना है, परिवार से मिलाना है, आपके अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार आपने उसको एक आउटडोर इंडोर का मिक्स एक्सपीरियंस देना है और स्क्रीन टाइम को कम करना है, ताकि जो मैंने बताया था उसकी आंखों में इतना बड़ा बड़ा चश्मा जो लगा हुआ था, इससे हम बच सकें।
इससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो बच्चे को आपने और जो बैलेंस डाइट है इस पर भी ध्यान देना है, उसका जो रूटीन है, टाइम प्लान है, उस पर भी डाइट, उस पर भी ध्यान देना है। और ये तब होगा जब आप बच्चे की एकेडमिक करिकुलम में, उसकी होमवर्क में, उसकी जो आंसर करने हैं, उसने जो टेस्ट की तैयारी करनी है, उसमें पेरेंट्स ने शामिल होना है। तो पहली से तीसरी तक जो भी पेरेंट्स अपने बच्चे को ट्यूशन पे भेज रहे हैं उनके खिलाफ एफ आई आर होनी चाहिए सीधे सीधे, मैं तो ऐसे मानता हूँ। तो that is all in this video, this is all. ये कम्युनिकेशन स्थापित है। बहुत सारे लोग हैं जो इनको देखेंगे, उनको थोड़ा सा आइडिया मिलेगा। बहुत सारे लोग हैं जो पचास परसेंट काम कर रहे हैं, जो कई हैं जो इससे डेढ़ सौ परसेंट कर रहे हैं, वो भी गलत है। एक बैलेंस लाइफ दीजिए, उसको रेस्ट करने का मौका दीजिए, खेलने का मौका दीजिए। और अगर दस में से तीन नंबर ले आया है तो कोई ऐसे मतलब बुरा मानने की आवश्यकता नहीं, ठीक है। हम बच्चे की कमियां भी अपने में एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, हम इतना चिंतित हो जाते हैं, मैडम खाना पीना छोड़ देंगी, पड़ोसियों से मिलना छोड़ देंगी, अपने रिश्तेदारों से बातचीत करना बंद कर देंगी, मेरे बच्चे के नंबर कम आए। वो लाइफ एंड डेथ सवाल मत बने इतनी छोटी क्लास में। आगे जाके बहुत सारे लोग बहुत नया नया सीखते हैं, उसका एक लर्निंग कर्व है। कुछ बच्चे लेट शुरू करते हैं और आगे चल के करते हैं, कुछ बच्चे बहुत जल्दी सीख जाते हैं और वो बर्नआउट हो जाते हैं, बहुत जल्दी वो इच्छाएं उनकी ख़त्म हो जाती है, वो कहते हैं अब और नहीं पढ़ना, थक गया हूँ। तो हमने एक बैलेंस को स्ट्राइक करना है। और अगर आपका बच्चा बोलता नहीं है, हकलाता है, तुतलाता है, किसी प्रकार का उसको वैसे है, तो बहुत सारी ये प्रॉब्लम्स है, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है। समय पर इसको आइडेंटिफाई करें, समय पर जो मेडिकल और साइकोलॉजिकल हेल्प है उसको लें, उसमें भी शर्माने की बात नहीं। आजकल हर चीज़ की करेक्टिव थेरेपी पॉसिबल है। और जैसा मैंने हर वीडियो में बताता हूँ, बच्चे का प्री मेडिकल कराएं। अगर आपके बच्चे की कोई मेडिकल कंडीशन है, उंगली कट गई है, छोटी है, छः उंगलियाँ हैं, ये वो इतने सारे जो व्याधियाँ हैं अगर इस प्रकार से हैं, वो शायद सेनाओं में आगे जाके कहीं ना कहीं फिट नहीं होगा, तो आप फिर उसके लिए एक ऑल्टरनेट करियर का चुनाव करें। तो ज़रूरी नहीं है कि सबने Sainik School ही जाना है। तो ये चीज़ें मैं चाहता था आप सुने समझें। आपके बहुत सारे प्रश्न होंगे, आप कमेंट सेक्शन में लिखें, हमारा मोबाइल नंबर दिया हुआ है, उस पर अगर आपने मेरे से बात करनी है, आपने केवल लिखना है टॉक टू कर्नल एडी, बस इतना ही कर देना है, मैं समझ जाऊंगा और मेरा कॉल आपको आएगा। ये संवाद स्थापित करें, इस वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी वीडियो के लिए नहीं मैं बोलता, लेकिन जो शेयर करने वाले हैं, मैं चाहता हूँ जो शादी करने की भी सोच रहे हैं उनके भी काम आएगा, जिनकी नई नई शादी उनके भी काम आएगा, जिनके बच्चे भी बहुत छोटे हैं उनके भी काम आएगा। This video should be shared with all because we all as parents have to take charge of our children. That is all in this video. Thank you, bye bye and Jai Hind.